Redmi Note 13 Pro। तो गाइस आज मैं करने वाला हूँ इसी Redmi Note 13 Pro का in display fingerprint and FaceUnlock Test। ये कितनी फास्टली काम करता है और किस तरीके से आप जो सही सेटअप कर सकते हो। तो प्लीज वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखे रहे और आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुंचाते रहे। हेलो वेलकम दोस्तों, मैं हूं किशोर, आप देख रहे हो Radhe Bits। तो आइए चलिए देखते हैं।
तो दोस्तों ये हमारे पास Redmi Note 13 Pro और गाइस इस फ़ोन के अंदर इन डिस्प्ले fingerprint स्कैनर आपको सेट करना है तो आपको जाना होगा सेटिंग्स में, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे आपको टैप करना है। ओनली फॉर आपको स्क्रीन लॉक करनी है तो यहाँ से कर सकते हो, बट हमें फिंगरप्रिंट ऐड करनी है, यहाँ पे क्लिक करना है। पिन पैटर्न पासवर्ड व्हाटएवर जो लगाना है लगा सकते हो। यहाँ पे गोइट पे आपको टैप करना है, 4 सेकेंड्स वेट करना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे 4 डिजिट पिन एंटर कर लेना है, ओके पे टैप करना है और यहाँ पे गोइट पे टैप करना है और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट स्कैन कर लेनी है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी फिंगरप्रिंट जो स्कैन हो रही है। आप लेफ्ट एंड राइट दोनों हैंड की यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैन कर सकते हो। तो फटाफट से मैं मेरे फिंगरप्रिंट स्कैन कर लेता हूँ, फिर हम इसका टेस्ट भी करेंगे। और फिलहाल मैंने यहाँ पे कोई भी लगाया नहीं है जैसे कि टेम्पर्ड ग्लास वगैरह। और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैं मेरे फिंगरप्रिंट को टच करता हूँ तो इंस्टेंटली फ़ोन वर्क करता है और हमारा फ़ोन जो इजीली अनलॉक हो जाता है दोनों ही फिंगर से। तो गाइज नो डाउट इसका फिंगरप्रिंट बहुत ही फास्टली है और मुझे ऐसा कोई भी दिक्कत नहीं है इसके फिंगरप्रिंट को लेके। यहाँ पे आप देख सकते हो परफेक्टली वर्क कर रहा है इन डिस्प्ले fingerprint. और गाइज अब बात करते हैं इसके FaceUnlock की, तो सेम वही प्रोसेस है, सेटिंग्स पे जाना है, FaceUnlock पे टैप करना है, नेक्स्ट पे टैप करना है, स्टार्ट। यहाँ पे भी आपको 4 सेकेंड्स वेट करना है, नेक्स्ट पे टैप करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा फेस जो रजिस्टर हो रहा है, रजिस्टर हो चुका है। डन पे टैप कर लेना है और स्टे ऑन लॉक स्क्रीन इसको इनेबल ऑफ कर देना है, डिसेबल करना है, क्योंकि आपको ऐसा स्वाइप ना करना पड़े, डायरेक्टली वहीं से आपका अनलॉक हो जाए फेस। ये है कैमरे के सामने और ये मेरे फेस के सामने। तो गाइज़ ये भी इंस्टेंटली वर्क करता है, you know as such कोई दिक्कत नहीं है इसके FaceUnlock को लेके भी। यहाँ पे भी मुझे कोई भी शिकायत नहीं है, यानी कि इस फ़ोन का इन डिस्प्ले fingerprint और FaceUnlock दोनों ही बहुत ही फास्टली काम कर रहा है। वैसे आप इन दोनों में से क्या ज़्यादा यूज़ करते हो, इन डिस्प्ले fingerprint या FaceUnlock, कमेंट्स में ज़रूर से बताना। तो होप गाइस कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपका कोई भी सुझाव हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि मैं रोजाना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ। Thanks for watching this video. आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you so much, bye bye friends.